यूहन्ना के सुसमाचार का परिचय। बाइबल एक किताब नहीं है, बल्कि छियासठ किताबों का संग्रह है। It's a library of books. और बाइबल का कोई एक लेखक नहीं है जैसा अन्य ग्रंथों में होता है, बल्कि बाइबल के 40 अलग अलग लेखक हैं जिन्होंने तीन अलग अलग भाषाओं में लिखा। और इसीलिए बाइबल में विविधता तो है ही, लेकिन अद्भुत रूप से एकता भी है, वैरायटी एंड यूनिटी। विविधता इसलिए है क्योंकि परमेश्वर ने बाइबल के लेखकों को वर्ड प्रोसेसर के रूप में इस्तेमाल नहीं किया कि जो कुछ परमेश्वर उनसे लिखवाना चाहता था उन्होंने बस वो लिख दिया, नहीं, बल्कि परमेश्वर ने उन सभी लेखकों के व्यक्तित्व, उनके विचार और उनकी विभिन्न भाषा शैली और लेखन शैली का उपयोग किया, जिसकी वजह से बाइबल के संपूर्ण साहित्य में, अर्थात भाषा शैली में, लेखन शैली में बहुत विविधता पाई जाती है। लेकिन इस विविधता के बावजूद भी बाइबल में जो एकता पाई जाती है वो इसलिए है क्योंकि भले ही बाइबल के लेखक अलग-अलग थे, लेकिन उन सबकी प्रेरणा का स्रोत एक ही था, स्वयं परमेश्वर, जिसने अपने आत्मा के सामर्थ्य से पूरी बाइबल लिखवाई। मतलब संपूर्ण बाइबल परमेश्वर की प्रेरणा से रचा गया है, मनुष्य की बुद्धि या कल्पना से नहीं, जैसा दूसरे तीमुथियुस तीन सोलह में लिखा है। तो परमेश्वर का आत्मा अर्थात पवित्र आत्मा, उसी ने ही पूरी बाइबल का संपादन भी किया। मतलब स्वयं परमेश्वर ही बाइबल का दिव्य संपादक है, डिवाइन एडिटर, जिसकी वजह से बाइबल में अद्भुत एकता पाई जाती है। पहली पुस्तक उत्पत्ति से लेकर अंतिम पुस्तक प्रकाशित वाक्य तक एक ही धागे में पिरोई हुई है बाइबल, जो परमेश्वर की योजना है मानव जाति के लिए। ये कुछ वैसा ही है जैसा त्रय एक परमेश्वर यानी ट्रिनिटी, ट्रायून गॉड, जिसमें पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा है तो अलग-अलग व्यक्ति और उनके कार्य भी अलग-अलग हैं, लेकिन फिर भी तीनों मिलकर एक परमेश्वर बनते हैं और उनमें अद्भुत एकता पाई जाती है। तो वैसे ही कुछ बाइबल में भी है। तो आज से हम यूहन्ना का सुसमाचार शुरू करने जा रहे हैं। यूहन्ना का सुसमाचार यूनानी भाषा में लिखा गया था, ग्रीक लैंग्वेज। वैसे तो सभी सुसमाचार मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन यूहन्ना का सुसमाचार मुझे सबसे खास लगता है, क्योंकि यूहन्ना के सुसमाचार में यीशु के विषय में वो बातें बताई गई हैं जो अन्य सुसमाचारों में नहीं है। जी हाँ, अन्य सुसमाचारों को सिनॉप्टिक गॉस्पेल्स अर्थात सम्मिलित सुसमाचार कहा जाता है। मतलब उन सब में यीशु के जीवन को लगभग समान रूप से प्रस्तुत किया गया है, जिनमें यीशु के मनुष्यत्व पर अधिक जोर दिया गया है। लेकिन यूहन्ना के सुसमाचार में यीशु को दिव्य, अलौकिक रूप में प्रस्तुत किया गया है, जो यूहन्ना के सुसमाचार की विशेषता है। तो यूहन्ना में यीशु के परमेश्वरत्व पर जोर दिया गया है।
अन्य सुसमाचार यीशु को बाहर से दिखाते हैं, लेकिन यूहन्ना का सुसमाचार यीशु को भीतर से दिखाता है। अन्य सुसमाचार इस बात पर प्रकाश डालते हैं कि यीशु ने क्या किया और क्या कहा, लेकिन यूहन्ना का सुसमाचार हमें बताता है कि यीशु कौन था वास्तव में। बल्कि सुसमाचार बाकी सुसमाचार हमें सिखाते हैं कि एक मसीही का आचरण कैसा होना चाहिए, मतलब उसका व्यवहार कैसा होना चाहिए। लेकिन यूहन्ना का सुसमाचार इस बात पर फोकस करता है कि एक मसीही को क्या विश्वास करना चाहिए या एक मसीही का विश्वास क्या होना चाहिए। तो इनमें थोड़ा अंतर है। अन्य सुसमाचारों में यीशु को एक ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर प्रस्तुत किया गया है, अ हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, कि उस समय इज़राइल देश रोमी प्रशासन के अधीन था और इज़राइल पर हेरोदस राजा राज कर रहा था जब यीशु का जन्म हुआ। अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website Hindi Bible study dot com पर देख सकते हैं। यह वीडियो हमारे दिसंबर के वीडियोस में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी दिसंबर का महीना शामिल है उनको यह वीडियो उनके माय अकाउंट में दिसंबर के वीडियोस में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएं और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें Hindi Bible study dot com type करें, मतलब पूरा Hindi Bible study dot com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के Hindi Bible study dot com type कर सकते हैं। उसमें भी हमारे वीडियोस बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p, 240p सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा। 240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए। अगर आप हमारे वेबसाइट के विषय में जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो आप YouTube पर हमारा संदेश देख सकते हैं, जिसका शीर्षक है एक विशेष सूचना, हमारे मिनिस्ट्री का अगला चरण, second phase of our ministry. उसका लिंक इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है।